नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत में दूसरी बार चाइनीज ऐप पर बैन से चीन बौखलाया। गलवान घाटी विवाद के बीच चीन के साथ जारी तनाव के बीच भारत आर्थिक मोर्चे पर लगातार चीन का झटका दे रहा है। इन आर्थिक प्रतिबंधों से चीन बौखला गया है। आपको बता दें कि भारत सरकार ने पिछले दिनों टिकटॉक सहित उनसठ चाइनीज ऐप को प्रतिबंध किया था। इसके साथ ही सैंतालीस क्लोन ऐप को भी अब प्रतिबंध कर दिया गया है। इसी बीच भारत में चीन के दूतावास से कड़ी प्रतिक्रिया आई है। दूतावास ने इसे कंपनियों के कानूनी अधिकार का उल्लंघन बताया है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार आज 29 जुलाई को राज्य भर में मानसून सक्रिय रहेगा। इस दौरान विभिन्न स्थानों पर मूसलाधार बारिश की संभावना है। आपको बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार 30 जुलाई से मानसून कमजोर होने की असर है। अभिभावकों का राय, वैक्सीन आने के बाद स्कूल खोले। राज्य के सरकारी और निजी स्कूल संक्रमण के इलाज के लिए वैक्सीन आने के बाद ही खोले जाए। अधिकतर अभिभावकों ने स्कूल खोलने को लेकर शिक्षा विभाग को यही सुझाव दिया है। आपको बता दें कि स्कूली शिक्षा व सशक्तता विभाग और झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के वेबसाइट पर दिए गए लिंक में अब तक छियालीस हजार अभिभावकों ने सुझाव दिए। इसमें से अस्सी फीसदी से अधिक वैक्सीन तैयार होने के बाद स्कूल खोलने की पक्ष में हैं। झारखंड में आज 802 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 231, palamu 121, गिरिडीह बयासी, पूर्वी सिंहभूम उनासी, हजारीबाग पैंसठ, सिमडेगा सैंतालीस, कोडरमा बयालीस, देवघर इकतीस, पश्चिमी सिंहभूम बीस, पाकुड़ सत्रह, चतरा बारह, गढ़वा बारह, गुमला नौ, सरायकेला सात, लोहरदगा छः, खूंटी पाँच, जामताड़ा चार, बोकारो तीन, रामगढ़ तीन, धनबाद तीन, गोड्डा दो, दुमका से एक है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या छियानवे सौ उनासी है, जबकि उनचालीस सौ चौरासी लोग स्वस्थ हुए और चौरानवे की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पंद्रह लाख बत्तीस हजार एक सौ पैंतीस है, जबकि नौ लाख अठासी हजार सात सौ सत्तर लोग स्वस्थ हुए और चौंतीस हजार दो सौ चौबीस की मृत्यु हो गई। एक्टिव केस रांची तेरह सौ चौरानवे, पूर्वी सिंहभूम एक हजार अड़तीस, हजारीबाग तीन सौ दो, धनबाद दो सौ पचासी, कोडरमा दो सौ साठ, गढ़वा दो सौ तैंतीस, गिरिडीह दो सौ छब्बीस, palamu दो सौ आठ, गुमला एक सौ नब्बे, रामगढ़ एक सौ अठासी, पाकुड़ एक सौ इकतालीस, लातेहार एक सौ पच्चीस, सरायकेला एक सौ छब्बीस, चतरा एक सौ तेईस, लोहरदगा एक सौ तेरह, साहिबगंज एक सौ पाँच, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ चार, देवघर एक सौ तीन, सिमडेगा पंचानवे। संक्रमण पर विशेष वीडियो आज नौ बजे आएंगे, आप देखना ना भूले। Thank you. RIMS में प्लाज्मा थेरेपी का उद्घाटन, प्लाज्मा डोनेट करने वालों को एक हज़ार दिए जाएंगे। झारखंड में संक्रमण के कहर के बीच खुशखबरी है। झारखंड में भी अब गंभीर मरीज का इलाज प्लाज्मा थेरेपी से रिम्स में हो सकेगा। मुख्यमंत्री hemant Soren ने इसकी उद्घाटन रिम्स में प्लाज्मा थेरेपी सेंटर का किया।
उन्होंने कहा कि रिम्स में यह पहला कदम है, राज्य के अन्य मेडिकल कॉलेजों में भी इसकी शुरुआत की जाएगी। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि प्लाज्मा डोनेट करने वालों को एक हज़ार रुपये दिए जाएंगे। डीजीपी नियुक्ति मामले में हेमंत सरकार के खिलाफ एससी में जनहित याचिका दायर। सुप्रीम कोर्ट में झारखंड की Hemant Soren सरकार द्वारा दिसंबर में सत्ता में आने के बाद डीजीपी का तबादला करने और अंतरिम डीजीपी की नियुक्ति में प्रकाश सिंह मामले में कार्यकाल की समय सीमा और वरिष्ठता के नियमों का उल्लंघन करने के खिलाफ जनहित याचिका दाखिल की गई है। सामाजिक कार्यकर्ता प्रहलाद नारायण सिंह ने याचिका में कहा है कि डीजीपी डीके पांडे के कार्यकाल की समाप्ति को देखते हुए झारखंड सरकार ने शीघ्र अदालत द्वारा प्रकाश सिंह मामले में दिए गए दिशा निर्देश के मुताबिक नए डीजीपी की नियुक्ति प्रक्रिया पिछले साल मार्च महीने में शुरू की। झारखंड में पैंसठ फीसदी मामले बिहार व बंगाल से। झारखंड में अब तक जितने भी संक्रमित मिल रहे हैं, उनमें से पैंसठ प्रतिशत का कनेक्शन बिहार या बंगाल से है। संक्रमित या तो खुद या उसके घर का कोई सदस्य इन दोनों राज्यों में से किसी एक से होकर लौट रहे हैं। वहीं कई संक्रमितों को भी बिहार से झारखंड लाया गया है। ऐसे करने वाले का कहना है कि बिहार की तुलना में झारखंड में बेहतर इलाज होगा। ऐसे मामले की जांच की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने सोमवार को प्रोजेक्ट भवन में प्रेस वार्ता के दौरान यह बात कही। लम्हों की खता के लेखक सरजू राय बोले, मेरा उद्देश्य सिस्टम बदलना है, किसी को जेल भेजना नहीं। निर्दलीय विधायक सरजू राय ने कहा कि वह भ्रष्टाचार के खिलाफ अपनी भूमिका निभाते हैं, सच को तथ्यों के साथ सामने लाते हैं। आज तक एक भी मामला गलत साबित नहीं हुआ है। कोई जेल जाए यह उद्देश्य नहीं होता, केवल सिस्टम के बदलाव में भूमिका निभाते हैं। सोमवार को श्री राय अपनी बहुचर्चित पुस्तक मेन हॉट नियुक्ति घोटाला लम्हों की खता के विमोचन के मौके पर बोल रहे थे। मुख्यमंत्री के पूर्व ओएसडी के पास आय से अधिक संपत्ति मामला दर्ज। मुख्यमंत्री Hemant Soren के पूर्व ओएसडी गोपाल जी तिवारी के खिलाफ एसीबी ने पीई दर्ज की है। गोपाल जी तिवारी पर पद का दुरुपयोग करते हुए अवैध संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। अधिवक्ता राजीव कुमार ने गोपाल जी तिवारी की संपत्ति व कथित गलत कारनामों की जानकारी मुख्यमंत्री Hemant Soren को दी थी। इसकी शिकायत के आधार पर सोमवार की देर रात मंत्रिमंडल निगरानी विभाग ने एसीबी को पीई दर्ज करने का आदेश दिया था।